हाय फ्रेंड्स, companylaw के एजुकेशन एंड अपील सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे south east region regional director के अपीलेंट ऑर्डर का, जिसमें कर्नाटका आरओसी के एजुकेशन ऑर्डर, जिसमें उन्होंने सेक्शन 203 के वायलेशन, जिसमें कंपनी सेक्रेटरी के या नॉन अपॉइंटमेंट के बारे में था, तो इसके वायलेशन में जो penalty इम्पोज की गई थी 15 लाख का, उसको, उसको घटाकर, आ, 2,25,000 किया गया। और एक जो ग्राउंड्स अपीलेंट ने दिया है यहाँ पर उसको कंसीडर किया गया है। तो आइए हम लोग चर्चा करते हैं कि इस केस में, आ, क्या, आ, तथ्य थे और क्या किस ग्राउंड को कंसीडर किया है रीजनल डायरेक्टर ने, तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा कंपनी के लिए। तो यह जो अपील जो है, आ, पास किया गया, आ, कर्नाटका आरओसी के एजुकेशन ऑर्डर के अगेंस्ट में, जिसमें उन्होंने सेक्शन, अ, 203 और रूल 8 ए है जो companies appointment and remuneration of managerial personnel rule 2014, जिसमें कंपनी सेक्रेटरी का, अ, नॉन अपॉइंटमेंट से रिलेटेड वायलेशन था। तो यहाँ पर, अ, आरओसी ने, अ, अपने एजुकेशन ऑर्डर में यह कहा कि कंपनी ने एजुकेशन एप्लीकेशन फाइल किया है, अ, उन्होंने सो मोटो फाइल किया था एंड, अ, इस एप्लीकेशन में था कि कंपनी जो सेक्रेटरी थे उनके, वो 2014 में उन्होंने रिजाइनेशन दे दिया था और कोई भी कंपनी सेक्रेटरी अपॉइंट नहीं हुआ था 2017 तक। तो यहाँ पर दिसंबर 2014 में रिजाइनेशन दी था और नया कंपनी सेक्रेटरी जो अपॉइंटमेंट हुआ था वो 18, अ, जुलाई 2017 को हुआ था। तो हे, अ, आरओसी ने हेयरिंग किया और ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को सुनने के बाद उन्होंने, अ, कंपनी पर 5 लाख की penalty इम्पोज की और, अ, मैनेजिंग डायरेक्टर पर 5 लाख का और सीएफओ 5 लाख का, टोटल जो यहाँ पर penalty इम्पोज की 15 लाख में, 15 लाख इम्पोज किया। तो अब यहाँ पर रीजनल डायरेक्टर ने, अ, अपीलेंट के अपॉर्चुनिटी दिया और, अ, अपीलेंट ने एक एडवोकेट के जरिए इसको रिप्रेजेंट किया है और, अ, वहाँ पर यहाँ पर, अ, रिप्रेजेंटेशन के बाद उन्होंने, अ, अ, बताया कि, अ, रिप्रेजेंटेशन में यह दिया कि अपीलेंट कंपनी के पास, अ, कोई बिजनेस इनकम नहीं था। 2014-15 से लेकर 2016-17 तक कोई बिजनेस इनकम नहीं था इस पीरियड के बीच में, और अदर इनकम था जो नोशनल, ओनली नोशनल इनकम था और वो उसका ऑप्शनली फुली कन्वर्टेबल डिबेंचर पर जो सब्सक्राइब कर रहा था, रखा था कंपनी ने। तो और इसके ये रीजन उन्होंने दिया और इसको कंसीडर करते हुए penalty को, अ, रिड्यूस किया गया है। तो यहाँ पर देखिए ग्राउंड क्या, किस ग्राउंड पे रिड्यूस किया गया है इस penalty को।
तो पहला ग्राउंड उन्होंने ये दिया कि जो अपीलेंट कंपनी है उसका के पास कोई बिजनेस इनकम नहीं था 2014-15 से 2016-17 पर। दूसरा ग्राउंड ये दिया कि जो अदर इनकम जो रिपोर्ट किया था वो, वो सिर्फ नोशनल इनकम था, ऑप्शनली फुल्ली कन्वर्टेबल डिबेंचर जो सब्सक्राइब कर रखा था कंपनी ने उस पर नोशनल इनकम आया था। और इंटरेस्ट इस, अ, इंटरेस्ट जो इस पर आया था, अ, ऑप्शनली फुली कन्वर्टेबल डिबेंचर पर, तो यह पेड नहीं किया गया था till the repayment of entire term loan avail by subsidiary company. तो, आ, इसको पे नहीं किया गया था जब तक कि पूरा जो इसका टर्म लोन है जो अवेल कर रखा उसको पे नहीं कर दिया जाए। तो और कंपनी के पास कोई फंड नहीं था जो जिससे, अ, कंपनी सेक्रेटरी को जो मार्केट स्टैंडर्ड है उसके अनुसार उसको पे किया जा सके। इसके बाद जो होल टाइम कंपनी जो है, अ, कंपनी सेक्रेटरी है उसको फिर 18 जुलाई 2017 से अपॉइंट कर दिया गया। तो इस फैक्ट को कंसीडर करते हुए, अ, यहाँ पर, अ, जो penalty है जो आरओसी का जो इम्पोज था, जैसे कंपनी पर 5 लाख का था तो उसको 75,000 कर दिया गया, मैनेजिंग डायरेक्टर पर 5 लाख का था उसको 75,000 कर दिया गया, सीएफओ पर 5 लाख था उसको 75,000 कर दिया गया। इस तरह टोटल penalty 2,25,000, अ, यहाँ पर, अ, रिड्यूस किया गया और अपीलेंट को डायरेक्ट किया गया कि इस ऑर्डर को कंप्लाई करें। इसके अकॉर्डिंगली उन कंपनी ने, अ, ये 2,25,000 उसको पे कर दिया है और इसके, इसके साथ ही जो ये ऑर्डर है वो मतलब, आ, है उसको पब्लिक के, के लिए जारी किया गया है, नेसेसरी एक्शन के लिए जारी किया गया है। यह 5 जनवरी 2024 को इशू हुआ है। धन्यवाद।